बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में programming के बारे में बात करेंगे कि programming होती क्या है, हम programming को क्यों यूज़ करते हैं और अगर हम programming सीखना चाहते हैं तो वो हम किस तरीके से सीख सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि programming होती क्या है। programming एक प्रोसेस होता है जिसमें इंस्ट्रक्शंस बनाई जाती हैं जो कंप्यूटर को बताती हैं कि किस तरीके से परफॉर्म करना है, क्या करना है, कौन सा काम करना है। जैसे कि आजकल हमारी लाइफ डिजिटल होती जा रही है, हर तरफ हमें कंप्यूटर ही कंप्यूटर नज़र आ रहे हैं। जैसे कि हमारी smartphone, smart T V, smartphone में एप्लीकेशंस, वेबसाइट्स, गेम्स, रोबोट्स, इन सब चीज़ों में programming को यूज़ किया जाता है और उनको बताया जाता है कि किस तरीके से काम करना है। अगर कोई स्पेसिफिक एप्लीकेशन है, जैसे कि मोबाइल में कॉल की एप्लीकेशन है, तो उसमें programming की जाती है कि वो कॉल के लिए यूज़ हो। अगर कोई मैसेज के लिए एप्लीकेशन है तो वो मैसेज के लिए यूज़ हो। और अगर कंबाइन यूज़ करना है तो जैसे व्हाट्सएप है, उसमें मैसेज भी आ सकते हैं, कॉल भी आ सकती है, वीडियो कॉल भी आ सकती है और उसके अलावा इमेजेस, वीडियोज़ को ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। उसमें वो सारी programming की जाती है। जैसे कि कोई गेम है तो उसमें programming की जाती है कि ये फाइटिंग गेम है तो उस तरीके से programming होगी। अगर कोई एजुकेशनल एप्लीकेशन होती है तो उसको उस तरीके से प्रोग्राम किया जाता है। अगर कोई रोबोट होता है तो वो किस तरीके से काम करता है उसको बताया जाता है programming के थ्रू कि उसको किस तरीके से काम करना है। फॉर एग्जांपल, अगर कोई रोबोट क्लीनिंग कर रहा है तो उसको programming के थ्रू बताया जाता है कि तुम्हें क्लीनिंग करनी होगी, तो वो परफॉर्म करता है। हमें ये तो समझ में आ गया होगा कि programming कितनी पावरफुल है। किसी भी एक नॉन लिविंग मशीन से हम काम करवा सकते हैं जो हम चाहें। तो इसीलिए हम programming को सीखते हैं, programming को यूज़ करते हैं ताकि हम कोई भी काम करवा सकें किसी भी मशीन से या किसी भी एप्लीकेशन बनाकर जो हम चाहते हैं। पर सवाल ये पैदा होता है कि हम कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेट कैसे करेंगे, उसको कैसे बताएंगे कि हम क्या चाहते हैं, क्योंकि कंप्यूटर तो हमारी ह्यूमन की लैंग्वेज तो नहीं समझता। कंप्यूटर तो ज़ीरो और वन मतलब कि बाइनरी लैंग्वेज समझता है, जिसको हम मशीन लैंग्वेज भी कहते हैं। जैसे कि कंप्यूटर को अगर बताना है कि हम कैपिटल ए प्रिंट करवाना चाहते हैं या उसको कमांड दे रहे हैं कैपिटल ए, तो उसके लिए हमें बाइनरी कोड लिखना पड़ेगा। वो कैपिटल ए के लिए कोड है zero one zero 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 one. कितना कॉम्प्लिकेटेड कोड है और इस कोड को याद करना और इस कोड में और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो गई। हम कंप्यूटर के साथ इजीली कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे थे कि हम क्या चाहते हैं, क्योंकि उन उसका कोड लिखना बहुत ही मुश्किल था। तो इसीलिए बहुत सारी ऐसी लैंग्वेजेस बनाई गई जो ह्यूमन की लैंग्वेज के साथ रिजेंबल करें, जैसे कि असेंबली लैंग्वेज हो गई, basic language, Fortran language, Pascal language, बहुत सारी लैंग्वेजेस। फाइनली एक ऐसी लैंग्वेज मिली जिसको c language का नाम दिया गया, जो कि बिल्कुल ह्यूमन की लैंग्वेज के साथ रिजेंबल करती है, ह्यूमन उसको अच्छे तरीके से समझ सकता है। c language में दो प्रॉपर्टीज़ थी।
वो मशीन लैंग्वेज को भी अच्छे तरीके से समझ सकता था और ह्यूमन की लैंग्वेज को भी अच्छे तरीके से समझ सकता था। उससे फ़ायदा ये हुआ कि हम जो कंप्यूटर से कुछ करवाना चाहते थे तो वो हमने c language में प्रोग्राम किया और c language ने कंप्यूटर को बताया कि हम क्या करवाना चाहते हैं। c language को फर्स्ट टाइम डेनिस रिची ने यूज़ किया था, डिस्कवर किया था A T and T Bell Laboratories में नाइनटीन सेवेंटीज़ में। नाइनटीन नाइंटीज़ में अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट ने c language को स्टैंडर्ड programming language का दर्जा दिया, क्योंकि इसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ थी, ड्यूअल नेचर थी इसकी कि ये ह्यूमन की लैंग्वेज को भी समझ सकती थी और मशीन लैंग्वेज को भी समझ सकती थी, और ये जनरल पर्पज़ के लिए यूज़ की गई। पर सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि जो c language है उसकी लैंग्वेज तो ह्यूमन की लैंग्वेज से रिजेंबल करती है, तो वो लैंग्वेज कंप्यूटर कैसे समझ पाएगा? क्योंकि कंप्यूटर की लैंग्वेज तो बाइनरी लैंग्वेज है, ज़ीरो और वन। तो उसके लिए एक हल निकाला गया, एक प्रोग्राम तैयार किया गया जिसको कंपाइलर कहा जाता है। कंपाइलर c language के कोड को ट्रांसलेट करता है कंप्यूटर या मशीन कोड में, जिससे हमारी बात ईजीली कंप्यूटर तक पहुंच पाएगी और कंप्यूटर समझ पाएगा कि हम क्या कहना चाहते हैं, हम कौन सा टास्क कंप्यूटर से करवाना चाहते हैं programming के थ्रू। c language के अलावा भी बहुत सारी लैंग्वेजेस आ चुकी हैं जो कि हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं, जैसे कि C plus plus, Java, Python, बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं। हम उनको भी सीख सकते हैं, उन्हों में भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स बनते हैं। पर एक बिगनर के लिए c language सीखना बेसिक है। अगर कोई बिगनर प्रोग्रामर c language को अच्छे तरीके से सीख लेता है, उसके fundamentals को सीख लेता है, तो वो आगे हाई लेवल लैंग्वेजेस की किसी भी लैंग्वेज को आसानी से सीख पाएगा, क्योंकि उसको c language के बेसिक्स पता होंगे, c language के लॉजिक्स पता होंगे, तो वो किसी भी लैंग्वेज में स्विच कर सकता है ईजीली और अपनी नॉलेज को इंक्रीज़ कर सकता है। तो ज़्यादातर बिगनर्स को यही सलाह दी जाती है कि अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं तो c language से स्टार्ट करें, क्योंकि ये सिंपल, पावरफुल और बेसिक लैंग्वेज है। हम इस चैनल पर c language का कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें सारे c language के बेसिक सिखाए जाएंगे, जिससे c language को और किसी भी programming language को मास्टर करने में बहुत मदद मिलेगी। तो किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए हमारे पास एक I D E होनी चाहिए जिसमें हम उसके कोड को एडिट कर सकें, बना सकें, उस लैंग्वेज के फाइल्स को लिंक कर सकें जो कि प्री डिफाइंड फंक्शंस ऑलरेडी होते हैं, हम उनको यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी हम लिंक कर सकें, जिससे डीबगिंग हो सके, अगर कोई एरर होता है तो वो रिमूव हो सके, और उसके साथ साथ कंपाइलिंग प्रोसेस भी हो जो कि मेन प्रोसेस है जो हमारी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज मतलब कि कंप्यूटर लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है।
ये चारों चीज़ें I D E में मौजूद होती हैं, एक ही प्रोग्राम होता है वो, और बहुत सारे I D ease होते हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए, पर हम जो I D E use करेंगे वो है डेव सी प्लस प्लस। और अगर आपके पास ये I D E Dev C plus plus install नहीं है तो हम नेक्स्ट वीडियो में उसको डाउनलोड और इंस्टॉल करने का तरीका भी बताएंगे और उसके बाद c language के कोर्स को स्टार्ट करेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो काम की लगती है तो इसे लाइक कीजिए और अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।